हलो फ्रेंड तरुसका टुटोरियल में आपका स्वागत है आज मैं आपको इनर समीज की थ्योड़ी बताने जा रही तो जल्दी से आप सब मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को भी दबा देजिए ताकि मैं जब भी कोई नई वीडियो अपलोड करूं तो उसकी न मैं पदा चल सके कि किस चीज का थियोरी लिख रहे हैं उसके बाद कपड़ा एक मीटर लेना है इनर समीज की पूरी लंबाई है 25 इंच आप अपने रिकॉर्डिंग ले सकते हैं शोल्डर या तीरा छे इंच आस्तिन या चेस्ट सारे दस इंच आर्म होल सारे साथ इंच ग इसे बनाने के लिए एक मीटर कपड़ा लगेगा या इनर समीज फोर्ड फोल्ड में कटिंग होता है इन सारे चीजों को अच्छे सनुट कर लिजी फ्रेंट तो चलिए अब ग्राफ त्यार करते हैं लंबाई हमारा 25 इंच है 25 इंच लंबाई लेकर लाइन खीच लेंगे फिर शोल्डर छे इंच है अच्छे इंच सोल्डर ले लेंगे और गले की चलाई धाइंच है तो धाइंच ले लेंगे और आर्म होन सारे साथ इंच है तो सारे साथ इंच आर्म होन ले लेंगे फिसके बाल कि चेश्ट है सारे दस इंच सारे दस इंच ले लेंगे इस तरह से कि यहां गले की लंबाई छे इंच है कि यह इंच ले लेंगे गले की लंबाई अठाएंच चवराई लेकर इस तरह से आप आगे पीछे के छोटा बराड़ा सब्ते हैं दोनों तरफ के बराबर रख रहे हैं इसलिए कि बराबर से कि कटिंग करेंगे अधाएंच है कि आरे यह कि आज़ेंच कि आरे आरती नच, पास्दिन है बराया से धेंज़े, औराबरा आर रहे हैं कि लाइन ड्रोग कर देंगे उसके बाद कि हाथ इंच पे कमर ले लेंगे कमर भी हमारा है तस इंच तो दस इंच ले लेंगे यहां से यहां तक और एक पांच इंच पे बीच में यहां पे नव इंच पे इंच लागाएंगे इस तरह से और यह तीनों को इस तरह से मिला देंगे यहां ग्यारा इंच ले लेंगे इस तरह से यहां से खुला भाग होगा यहां तक शिलाई लगेगा यहां से खुला भाग हो जागा हमारा तो देक्यें कि पूड़ी लंबाई कि ट्वान्टिफाइव इंच चेस्ट कि सारे तास इंच बीच का भाग हो जाता है नव इंच और यह कमर कि सारे तास इंच और यहां नीचे का कि ग्यारा इंच आर्म होल कि सारे साथ इंच आर्म होल तीरा सारे तीन इंच गले की चुड़ाई धाएंच गले की लंबाई छेंच इस तरह से इस तरह से फाइल भी हमारा इस तरह से पनेगा अगर आपको कहीं पर भी दिक्कत हो यहां ना समझ में यहां प्याद हैंच डाउन कर देंगे इस तरह से अगर आपको कहीं पर भी दिक्कत लग रही हो यहां ना समझ में आए तो आप हमें कमेंट करके पुछिए आप हम आपको पूरी कुस्ट करेंगे बताने का अगर मेरे वीडियो पसंद आए फ्रेंड तो प्लीज लाइक करें ज्यादस ज्यादस सेर करें और सब्सक्राइब जरूर करें धन्यवाद अधन्यवादस